चलो बच्चों देखिए हमारा chapter fifteen exercise fifteenth B. First हमारा क्वेश्चन है, इसको फैक्टराइज करना है। हमें दिया हुआ है एक्स की पावर दो, सिक्सटीन एक्स सिक्सटी फोर, इसको हमें फैक्टराइज करना है। जैसे हमने फिफ्टींथ ए में कॉमन लेके हम करते थे, अब इसको करना है, हमें कैसे करेंगे देखिए। जब भी ऐसे वाला आएगा ना, एक दो तीन, तीन टर्म्स होती हैं इसमें बेसिकली। कितनी होती हैं? तीन। अगर आप देखोगे फिफ्टींथ बी में सब में तीन टर्म्स हैं, तीन से ज़्यादा है ही नहीं किसी में, सब में तीन है, सब में तीन है, सब में तीन है। किसी में मान लो ये नाइन्थ हो गया, नाइन्थ में दो लग रही हैं, उसको आप सॉल्व करोगे तो वो भी तीन बन जाएंगी, ठीक है। और मतलब ये है तीन टर्म्स होती हैं इसमें बेसिकली, और तीन से ऊपर नीचे होंगी, थोड़ा सॉल्व कीजिए उसको, थोड़ा ऊपर नीचे कीजिए, तीन बन जाएंगी। तो इसमें हम लगाते हैं एक हमारा मेथड है जिसको बोलते हैं स्प्लिटिंग द मिडल टर्म। क्या बोलते हैं? स्प्लिटिंग मिडल टर्म बोल दो, ठीक है। ये मिडल टर्म कहाँ है? ये होती है मिडल टर्म, इसको तोड़ देना, इसको स्प्लिट कर देना। तो कैसे तोड़ेंगे सर, बताता हूँ। देखिए जब भी ये क्वेश्चन आएगा ना, आपको क्या करना है, ऐसे वाले क्वेश्चन में तीन है, समझ गए आप। देखिए साइड में देख लीजिए, जो सोलह है ना उसको बाद में देखना, ये जो सिक्सटी फोर है, सिक्सटी फोर और यहाँ पे जो है, यहाँ पे एक एक्स स्क्वायर है, इसके साथ कौन सा नंबर है, वन, कहीं पे लिखा हुआ है एक्स स्क्वायर, तो इसका मतलब है वन मल्टीप्लाई एक्स स्क्वायर। तो अगर यहाँ पे होता टू एक्स स्क्वायर तो इसका मतलब होता टू मल्टीप्लाई एक्स स्क्वायर। तो हमें इसके साथ जो नंबर है, ये नंबर, इसको हमें ले लेना है। अगर मान लो होता है, जैसे मान लो एक क्वेश्चन बताता हूँ आपको, सिक्स है, फोर्टी नाइन एक्स स्क्वायर लिखा हुआ है इसमें, तो उसके उसका हम लेंगे फोर्टी नाइन लेंगे, क्या लेंगे, फोर्टी नाइन लेंगे उसका, ठीक है। ये वाले नंबर हमें, ये ना, ये ये नंबर नहीं लेना फोर्टी नाइन। तो ये सिक्सटी फोर और इसका वन, तो उसको कर देना आपको प्रोडक्ट, प्रोडक्ट मतलब मल्टीप्लाई। तो sixty four multiply one equals to sixty four. जब वो जो आ जाएगा उसके करने हैं आपको फैक्टर्स, टू थ्री जा सिक्स, टू टू जा, साइड में ये रफ में करने वाला काम है, टू वन जा, टू सिक्स जा, टू एट जा, टू फोर जा, टू टू जा, टू, ये सारा रफ में करने वाला काम है, ये आपको रफ में करना है, ठीक है, समझ समझने के लिए आपको क्या करना है, ये आपको कुछ क्वेश्चंस कर लेने हैं। मान लीजिए आपने कुछ क्वेश्चंस कर लिए तो उसके बाद ये आपको करने की ज़रूरत ही नहीं है, फिर आप अपने माइंड में ही कैलकुलेट कर लोगे, आपको प्रैक्टिस हो जाएगी, ठीक है। तो देखिए <clears throat> तो कैसे करेंगे, ये आपने कर लिया तो प्रोडक्ट ये हो गया। अब ये प्लस माइनस करके मुझे क्या बनाना है, देखो सोलह है ना, सोलह बनाना है, सोलह एक्स बनाना है, क्या बनाना है, सोलह एक्स, ठीक है। चलो ये एक्स वगैरह सब भूल जाओ, बस सोलह बनाना है, क्या बनाना है, सोलह बनाना है। बीच में क्या है, सोलह, तो सोलह बनाना है। अब सोलह कैसे बनेगा, प्लस माइनस करके, मतलब ये जो हमने इसके फैक्टर करे ना, तो देखो इसको कुछ ऐसा करो, इसके फैक्टर्स के साथ कुछ ऐसा करो कि प्लस माइनस करके सोलह बन जाए। कैसे करें सर बताइए ना, बता तो रहा हूँ। देखो टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, तो इनका बात ये कितना हो गया एट, टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा ये कितना हो गया एट। तो अगर मैं आठ और आठ को प्लस करूँ तो कितना बनेगा, सोलह बनेगा। तो मिल गया मेरे को। मैं कैसे करूँगा, अब देखिए मैं इसको ऐसे करूँगा, एक्स स्क्वायर प्लस इसकी जगह लिखूंगा आठ, क्योंकि एक्स वाला है तो एक्स को चिपकाऊंगा इसके साथ। दो बार मुझे आठ लिखना है, फिर एक बार और लिखूंगा आठ, क्योंकि एक्स का है तो एक्स चिपकाऊंगा, प्लस सिक्सटी फोर बस। अब मैंने मिडिल टर्म को स्प्लिट कर दिया। अब आप इसको प्लस माइनस करके देखिए, इसको प्लस कीजिए, मतलब प्लस माइनस करने का मतलब ये है कि कुछ क्वेश्चंस में प्लस होगा, कुछ क्वेश्चंस में माइनस होगा। ऐसा नहीं है कि एक बार प्लस कर दो तो सोलह आ गया, माइनस कर दिया तो जीरो आ गया, ऐसे नहीं है। प्लस करने से सोलह आ गया, बस काम बन गया। या तो प्लस करने से कुछ काम बन जाए या माइनस करने से कुछ काम बन जाए, बस बनना चाहिए। हमारा प्लस से काम बन रहा है। आठ और आठ कितने होते हैं, सोलह x, eight x plus eight x sixteen x बन गया सेम। अच्छा इसको मल्टीप्लाई करो, एट एट से कितना होता है, सिक्सटी फोर, कितना चाहिए था हमें, सिक्सटी फोर चाहिए था, वो भी बन गया। अब करेंगे देखिए, इन दोनों का जोड़ा, इन दोनों का जोड़ा, क्या कॉमन है, एक्स कॉमन है, तो क्या बचेगा, एक्स प्लस एट। अब मुझे यहाँ पे क्या बनाना है, एक्स प्लस एट ही बनाना है मुझे यहाँ पे, ठीक है। तो क्या कॉमन लूँगा, एट है सिक्सटी फोर है, तो दोनों किसके टेबल में आते हैं, एट के टेबल में आते हैं, ठीक है। तो किसके टेबल में आते हैं, एट के टेबल में आते हैं, तो मैंने ले लिया एट कॉमन ले लिया मैंने। अच्छा प्लस का लूँगा क्योंकि इसमें तो माइनस का कोई सवाल ही नहीं है, तो प्लस का एट। तो अब देखो प्लस का एट है, अब ये करके देखो सॉल्व तो यही आएगा, ठीक है। ये लो करके देखोगे ना तो यही आएगा। तो अब इन दोनों में से क्या कॉमन लेंगे, एक्स प्लस एट, और क्या बचा, एक्स बचा, ये क्या बचा, प्लस एट बचा। ये मेरा आंसर हो गया, ये मेरा रफ वर्क था, ठीक है बच्चों। तो ये मेरा हो गया फर्स्ट कंप्लीट, ठीक है। एक दो क्वेश्चन और कराता हूँ, देखो आपको समझ में आएगा। रब मैं करूँगा नहीं इसको ताकि आपको समझ में आए, इसके साथ ही कराता हूँ दूसरा वाला, प्लस एक्स स्क्वायर, ठीक है। तो सबसे पहले आपको मैं ईजी बनाने के लिए, मतलब क्वेश्चन को ईजी बनाने के लिए आपको क्या करना है, जब भी कोई क्वेश्चन है ना आपके पास, आप देखो इसको भी आप डायरेक्ट सॉल्व कर दोगे हो जाएगा, लेकिन अब मैं फिर भी आपको बताता हूँ ईजी बनाने के लिए आप क्या करना, पावर के अकॉर्डिंग लिख लेना, इसको ठीक से करके लिख लो, इसको ऐसे लिख लो, एक्स की पावर दो माइनस दो एक्स प्लस वन, इसको ऐसे लिख लो, ज़्यादा ईजी रहेगा, ठीक है। क्यों, देखो जिसकी पावर ज़्यादा वो पहले आएगा, फिर पावर दो, एक्स की पावर दो, फिर एक्स की पावर यहाँ पे वन, यहाँ पे कुछ नहीं है, फॉर एग्जाम्पल वन है तो ऐसे आएगा, ठीक है। अगर आप इसको ऐसे ना लिख के जैसे लिखा हुआ था वैसे भी सॉल्व करते तो भी हमारा आंसर आ जाता। मैंने ऐसे किया है ताकि आपको कोई डिफिकल्ट सा क्वेश्चन आ जाए तो आप उसको ईजी बना सकें, ठीक है। आप देखो क्या करेंगे, वन और यहाँ पे क्या है, कुछ नहीं, मतलब वन है तो वन वन ज़ा वन, तो प्रोडक्ट कितना आएगा, वन आएगा, ठीक है। और प्लस माइनस करके क्या आएगा, ये कितना माइनस टू आएगा, माइनस टू, वो भी ध्यान देना, ये माइनस टू आएगा, पहले वाले में प्लस सिक्सटीन था, इसमें माइनस टू है तो माइनस टू आएगा। तो कैसे आएगा देखो सिंपल, इसमें तो कुछ करना ही नहीं है आपको, फैक्टर ही नहीं करने, दिमाग लगा लो। X square minus one x minus one x plus one, ये हमारा देखो वन, इसका वन, सॉरी इसका वन और इसका वन प्लस करो तो वन आएगा, प्लस का ही आएगा क्योंकि ये दोनों प्लस के हैं। अब माइनस प्लस माइनस करके क्या आएगा, माइनस टू आएगा। अब देखो इन दोनों को क्या करोगे, दोनों को कर दो प्लस, क्योंकि माइनस है तो माइनस वन एक्स और माइनस वन एक्स होते हैं हमारे माइनस टू एक्स, और इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दो so minus one x multiply minus one x, तो कितना होता है, ये होता है हमारा एक्स की पावर दो वन, मतलब वन होगा ना, तो चलो तो वन हो जाएगा इसमें बस, ठीक है।
समझ आ गया? तुम्हारा वही बन जाएगा। चलो अब ये देखो, इसमें कॉमन ले लो कुछ, एक्स कॉमन आएगा तो ब्रैकेट में क्या बचेगा, एक्स माइनस वन। अब इसमें हमारा यहाँ पे भी एक्स माइनस वन ही बनना है, तो मुझे इसमें अब देखो इन दोनों में क्या कॉमन है, कुछ कॉमन नहीं तो वन तो कॉमन है, तो वन कॉमन ले लिया। अब मैं वन के आगे मुझे सोचना है मुझे क्या लगाऊँ, प्लस लगाऊँ या माइनस लगाऊँ। देखो वन हो गया कॉमन। अगर मैंने वन के आगे लगाया माइनस तो ही बात बनेगी, प्लस लगाया तो बात नहीं बनेगी, माइनस लगाया तो ही बात बनेगी, क्योंकि जब मैंने माइनस लगाया इसको मल्टीप्लाई करूँगा वापस से ऊपर जाऊँगा, ऐसा बन जाएगा। अब देखो अब इन दोनों में से क्या कॉमन आया मेरा, एक्स माइनस वन, तो ब्रैकेट में बचा मेरा एक्स, यहाँ पे बचा मेरा वन, दोनों में एक्स माइनस वन था ना, तो x minus one x minus one common आ गया, तो एक्स माइनस वन, ये मेरा आंसर हो गया। ठीक है, चलिए इसको भी रब करते हैं। थर्ड या थर्ड यहीं पे करा दूँ, चलो यहीं पे कराता हूँ और समझ में आएगा। पी स्क्वायर, ठीक है, पहले मैं इसको लिख लेता हूँ ऐसे ठीक से करके, P square plus six P plus nine, nine और छः चाहिए मुझे, क्या चाहिए, नाइन और छः, तो बस मेरे माइंड में आ गया नाइन और छः सुनते ही। कैसे आ गया सर, देखो देखो छः चाहिए ना प्लस माइनस करके, सो प्लस का थ्री पी प्लस का थ्री पी होता है छः, प्लस का नाइन, थ्री थ्री जा, देखो थ्री को थ्री से प्लस करो सिक्स आ गया सिक्स प्लस का थ्री को थ्री से मल्टीप्लाई करो नाइन आ गया नाइन, हमें प्रोडक्ट में नाइन चाहिए था। अब इन दोनों में लो और इन दोनों में लो, तो क्या आएगा इन दोनों में, इन दोनों में आएगा पी कॉमन आएगा, ब्रैकेट में बचेगा हमारा पी प्लस थ्री, इन दोनों में क्या कॉमन आएगा, प्लस का थ्री कॉमन आएगा, ब्रैकेट में बचेगा हमारा पी प्लस थ्री। ठीक है, अब देखो दोनों में पी प्लस थ्री कॉमन है, सो पी प्लस थ्री आ गया हमारा कॉमन। अब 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 क्या बचेगा यहाँ पे, यहाँ पे बचेगा हमारा पी प्लस, यहाँ पे क्या बचेगा, यहाँ पे बचेगा हमारा थ्री, तो लिख देंगे थ्री, ये मेरा आंसर हो गया। ठीक है बच्चों, चलिए इसको रब करते हैं, मार्कर भी चेंज करते हैं। चलिए बच्चों, रब करने से पहले मैंने जस्ट पीछे आंसर चेक किया, आपको बता देता हूँ। देखिए घबराने की ज़रूरत नहीं है। जैसे इसका आंसर आपको दे रखा है पीछे, इसका इसका आंसर आपको दे रखा है एक्स प्लस एट की पावर दो, क्योंकि दो बार है। इसका आपको दे रखा है एक्स माइनस वन की पावर दो, इस टाइप से कुछ दे रखा है। ठीक है, ऐसे दे रखा है। इसका आपको दे रखा है P plus three, P plus three है तो पी प्लस थ्री की पावर दो या थ्री प्लस पी की पावर दो ऐसे दे रखा है। कोई डरने की ज़रूरत नहीं है, हमने इतना करा है, ये हमारा बिल्कुल आंसर ठीक है ऐसे। ठीक है, हमने फैक्टराइज करा है, इसने बोला नहीं हमें कि एंड में जाके ऐसे करना है, हम इतना छोड़ के आएंगे, इतना छोड़ के आएंगे। ठीक है, हम इतना छोड़ के आएंगे, ये हमारा बिल्कुल सही है, तो घबराने की ज़रूरत नहीं है, हम इतना छोड़ के आएंगे। ठीक है, चलिए चलो बच्चों फोर देखिए, A square minus ten A plus twenty five, इसको हमें सॉल्व करना है। तो मैंने आपको बताया था कि ट्वेंटी फाइव है, ए के साथ कुछ नहीं मतलब वन है, तो ट्वेंटी फाइव प्रोडक्ट में आना चाहिए हमारा ट्वेंटी फाइव, और बीच में क्या है टेन, तो और हमारा ये प्लस माइनस करके आना चाहिए माइनस का टेन। ठीक है, माइनस का टेन आना चाहिए और उसमें ट्वेंटी फाइव आना चाहिए हमारा। आप देखिए कैसे करेंगे, जो इसके हम क्या करते हैं, इसके हम फैक्टर निकाल लेते हैं। तो फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव फाइव वन ज़ा, दो बार पाँच आ गया। तो इसको मैं लिखूँगा ए की पावर दो minus five a minus five a plus twenty five. देखो इसको करेंगे, दोनों को क्या करेंगे, माइनस करेंगे, मतलब प्लस करेंगे, माइनस साइन आएगा, माइनस टेन ए बनेगा। और दोनों को मल्टीप्लाई करो, फाइव फाइव या ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव बनेगा, ठीक है, प्लस का ट्वेंटी फाइव बनेगा क्योंकि प्लस का बन रहा था। अब इन दोनों का पेयर लेंगे और इन दोनों का लेंगे, ठीक है। इन दोनों में क्या कॉमन है बच्चों, ए कॉमन है, तो ब्रैकेट में क्या बचा, ए माइनस फाइव। इसमें क्या है, यहाँ पे पक्की बात है ए माइनस फाइव बचेगा, तो क्या कॉमन आएगा, फाइव कॉमन आएगा। फाइव ट्वेंटी फाइव दोनों फाइव के टेबल में आते हैं। अगर मैंने यहाँ पे माइनस लगाया तो वापस से ये ऐसा बनेगा, नहीं बनेगा, क्योंकि मुझे फाइव ए के आगे माइनस चाहिए। तो फाइव ए के आगे माइनस तब आएगा जब मैं, यस, जब मैं यहाँ पे माइनस लगाऊंगा। मुझे ये चाहिए, मतलब सॉरी ये ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव चाहिए प्लस का, तो फाइव फाइव या ट्वेंटी फाइव और माइनस माइनस प्लस, तो ऐसे बनेगा। अब इन दोनों में क्या कॉमन आएगा और इन दोनों में क्या कॉमन आएगा, दोनों में ए माइनस फाइव कॉमन आएगा, ये आ गया कॉमन। अभी कॉमन आ गया, अब इन दोनों में देखो, इसमें बचा बस ए, इसमें क्या बचेगा, माइनस बचा फाइव, ठीक है। तो मेरा आंसर हो गया। या फिर इसको आप ऐसे लिख दो ए माइनस फाइव की पावर, तो ऐसे लिख दो या ऐसे लिख दो, एक ही बात है, ठीक है। चलिए रब करते हैं इसको, हल्का सा यहाँ से रब करते हैं, ठीक है बच्चों। आप देखिए फिफ्थ देखिए, एक्स की पावर दो। बच्चों देखो मैंने आपको बताया था अगर ये ऐसा हो तो आप इसको ठीक कर लेना। ठीक कैसे करोगे, इसको आप पहले लिख लेना, ठीक है। और मैंने बताया था इसको आप पहले लिख लेना, मैंने जैसे आपको बताया था इसको आप ऐसे लिख लेना, ऐसे, ठीक है, minus six x plus one ऐसे लिख लेना। लेकिन अब मैं आपको यही सिखा रहा हूँ कि चलो ठीक है ऐसे ही मानते हैं, इसको ऐसे ही लिख के हम सॉल्व करना, इसको ऐसे भी लिख के हम सॉल्व करना सीखते हैं, क्योंकि मसला तो कुछ नहीं है। इसका नाइन इसका वन, तो क्या आ गया, पी हमारा कितना आ गया, नाइन आ गया। प्लस माइनस करके कितना चाहिए, माइनस का छः चाहिए, ठीक है। तो ये कितने आ जाएगा, थ्री मल्टीप्लाई थ्री, तो इसको हम कैसे करेंगे, waste, one second, call get disconnected. चलिए बच्चों ठीक है, तो ये आपको समझ में आ गया। तो देखो इसको कैसे लिखूंगा, वन, इसमें क्या है, माइनस का थ्री एक्स और माइनस का थ्री एक्स प्लस का नाइन एक्स स्क्वायर, इसको मैं ऐसे लिख लूँगा, ठीक है ना बच्चों। इसको रब करते हैं, ठीक है। ये देखो ऐसे लिख लिया मैंने इसको। अब क्या करूँगा, अब इसमें से कुछ कॉमन लूँगा और इसमें से कुछ कॉमन लूँगा। इसमें से क्या कॉमन लूँ, जिसके पास कुछ कॉमन नहीं है उसके पास तो वन कॉमन होगा, तो वन कॉमन आ गया, तो क्या बचेगा, वन माइनस थ्री एक्स, ये बचेगा, ठीक है। अब इन दोनों में से क्या कॉमन लूँ, तो इन दोनों में से मुझे कॉमन लेना पड़ेगा। अगर आप ध्यान दें तो एक तो थ्री कॉमन आएगा क्योंकि थ्री नाइन दोनों थ्री के टेबल में आते हैं, और दो एक्स, एक्स, एक्स की पावर दो, तो एक एक्स कॉमन आएगा। तो ब्रैकेट में क्या बचेगा, ब्रैकेट में बचेगा मेरा ऐसा ही बनना चाहिए वन माइनस थ्री एक्स।
ठीक है, थ्री थ्री ज़ा नाइन, एक्स एक्स दो एक्स, ठीक है। अब मुझे अगर मैंने इसको मल्टीप्लाई करा तो ये हो जाएगा थ्री, ये हो जाएगा थ्री एक्स, लेकिन मुझे क्या चाहिए, माइनस का थ्री एक्स चाहिए, तो यहाँ मैं माइनस लगा दूंगा। अब ये हो जाएगा माइनस का थ्री एक्स मल्टीप्लाई करने के बाद, और ये हो जाएगा मेरा प्लस का नाइन एक्स स्क्वायर, ठीक है। अब मेरा ये ठीक है। अब इसमें और इसमें कॉमन है वही, तो वन माइनस थ्री एक्स कॉमन आ गया, ठीक है, और यहाँ पे वन माइनस थ्री एक्स यहाँ पे बच गया, ठीक है। तो इसको ऐसे लिखो या फिर इसको वन माइनस थ्री एक्स करके पावर दो ऐसे लिख दो, एक ही बात है, ठीक है। सिक्स देखिए प्लस वन, तो फोर्टी नाइन को वन से करेंगे फोर्टी नाइन हो गया, नीचे बीच में चौदह चाहिए तो फोर्टी नाइन को कर लेते हैं, सेवन सेवन ज़ा सेवन सेवन ज़ा, तो सात बार, तो सिंपल हमारा बन गया। कैसे बन गया देखिए, forty nine x square minus seven x minus seven x plus one. और एक बात आपको बता दूं, हर बार ऐसा नहीं बनेगा कि माइनस बस चौदह है तो ऐसे ऐसे बन गया, जैसे यहाँ पे ये तो अभी ईजी ईजी चल रहा है, थोड़ा डिफिकल्ट भी आएगा, आपको पैटर्न बनाने में टाइम लगेगा, लेकिन आपका जो बेसिक अगर आपका क्लियर है ना कि बनाना कैसे पैटर्न, तो आप कर लोगे, ठीक है। अब इसमें देखो क्या कॉमन है, एक तो नंबर में है सेवन कॉमन, क्योंकि दोनों सेवन के टेबल में आते हैं, एक्स स्क्वायर और एक्स तो छोटा एक्स कॉमन आएगा, तो क्या बचा सेवन एक्स माइनस वन बचा। अब यहाँ पे भी क्या बचेगा, सेवन एक्स माइनस वन ले लाना है मुझे, दोनों में कुछ कॉमन नहीं है तो वन कॉमन हो गया। अगर मैंने यहाँ पे प्लस लगाया तो ये प्लस का रहेगा, माइनस लगाया तो ये माइनस का होगा और ये प्लस का होगा, ऐसा ही मेरे को चाहिए, ठीक है। अब इसमें और इसमें देखो तो सेवन एक्स माइनस वन तो दोनों के पास है, तो इसमें से क्या बचा सेवन एक्स बचा, इसमें से क्या बचा माइनस वन बचा, तो ऐसे लिखो या इसको ऐसे लिखो, एक ही बात है, ठीक है। तो चलो बच्चों सेवन देखिए का स्क्वायर। अब बच्चों एक क्वेश्चन देख के समझ में आ गया, ये जो क्वेश्चन है सेवन्थ, ये हमारा जो पहले क्वेश्चन हमने करे हैं वन टू सिक्स उनके जैसा नहीं है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे देखो एक दो तीन, तीन टर्म्स तो हैं, लेकिन मसला ये है कि उसमें कैसे होता था, उसमें जैसे एक्स स्क्वायर फिर एक्स फिर यहाँ पे कुछ नहीं होता था, यहाँ पे एक्स भी है एक्स वाई भी है, एक्स का भी स्क्वायर है वाई का भी स्क्वायर है। तो ये यहाँ देख के मुझे समझ में आया कि यहाँ पे शायद कोई कोई और सी आइडेंटिटी यूज़ होगी, और वो आइडेंटिटी कौन सी है, एक आइडेंटिटी आपको पता होगी, एक आइडेंटिटी ये होती है ए प्लस बी का होल स्क्वायर कितना होता है, A square plus B square plus two A B. कुछ लोग इसको ऐसे भी लिखते हैं A square plus two A B plus B square. इसको ऐसे लिखने का मकसद सिर्फ यही है कि पहले अल्फ़ाबेटिक ऑर्डर में लिख दिया, ए आता है, इसके बाद ये वाला ना लिख के क्योंकि इसमें बी आ रहा है, ये वाला लिख दिया क्योंकि इसमें ए आ रहा है, ए ए बी ए बी, ठीक है, ऐसे लिखते हैं। मुझे तो ऐसा अच्छा लगता है, A square plus B square plus two A B याद करने में आसान रहता है, आपकी अपनी मर्जी है, ऐसे लिखो ऐसे लिखो कैसे भी लिखो। इसको मुझे ऐसा बनाना पड़ेगा, तो देखो कैसे बनाऊंगा, ये ना सेवन, ठीक है सेवन है, तो आ, इसको आपको करना कैसे, पहले मैं आपको वो बताता हूँ, ठीक है। देखो आपको करना कैसे है, आपको ये नहीं करना यहाँ पे, ये इसको आप रब करो, आपको क्या करना है, पहले सेवन को आप लिखेंगे सेवन एक्स की पावर दो, पूरे की पावर दो करना। बहुत से बच्चे ऐसे कर देते हैं, ऐसे ऐसे नहीं करना, ऐसे करोगे गलत हो जाएगा, क्योंकि इसका मतलब है यही मतलब है इसका, और इसका क्या मतलब है, इसका मतलब है फोर्टी नाइन एक्स का स्क्वायर। जब ब्रैकेट के बाहर दो की पावर लगाइए ना, तो इसका मतलब है सात को भी दो बार मल्टीप्लाई करना है, सेवन इंटू सेवन, और एक्स को भी करना है, तो फोर्टी नाइन और ये एक्स स्क्वायर, तो हो गया हमारा फोर्टी नाइन एक्स स्क्वायर, ठीक है। बहुत से बच्चे इसका जब स्क्वायर लगाते हैं ना तो ऐसे लगाते हैं, वो गलत है, ऐसे नहीं होगा, क्योंकि आपने सेवन का तो कुछ करा ही नहीं, ठीक है। ये हो गया, ठीक है। अब ये हो गया, अभी इस वाले को, बीच वाले को आप ऐसे छोड़ दो, इस पर आओ, थर्टी सिक्स है ना, तो अंदर आपको पता समझ में आ गया ये है सिक्स का स्क्वायर है, इसीलिए वन टू ट्वेंटी तक बच्चों याद कर लो, वन वन ज़ा, टू टू ज़ा, थ्री थ्री ज़ा, फोर फोर ज़ा, फाइव फाइव ज़ा, ऐसे वन से ट्वेंटी तक याद कर लो, देख के आपको समझ में आ जाएगा क्या करना है आपको। अब देखिए फॉर्मूला क्या होता है, A square plus B square plus two A B होता है, तो लिखो टू, टू लिखा आपने, ठीक है, क्या लिखा आपने, टू, अरे क्या हो गया, टू ए बी, तो इसको मानेंगे ए, तो टू ए, और इसको मानेंगे बी, तो लिखेंगे बी, ऐसे ऐसे लिखो इसको, टू, ये वाला जो ब्रैकेट के अंदर है ए, ये ब्रैकेट के अंदर है बी। अब हम करेंगे, आ, अब हम लिखेंगे यूजिंग आइडेंटिटी। कौन सी आइडेंटिटी हम यूज़ कर रहे हैं, ए प्लस बी का होल स्क्वायर, किस बराबर होता है, A square plus B square plus two A B. अब ये जो है मेरा ये वाला, मतलब ये जो है ये ऐसा दिया हुआ है, अगर ऐसा दिया होगा तो ऐसा बना देंगे, ऐसा दिया होगा तो ऐसा बना देंगे, तो ऐसा दिया है ना तो ऐसा बना देंगे। हैंस ये हमारा कितना हो जाएगा, सेवन एक्स का जो स्क्वायर है और ये plus two seven x six y plus six y का स्क्वायर, ये हो जाएगा हमारा ए प्लस बी का स्क्वायर। तो ब्रैकेट के अंदर ये ए होता है और ये बी होता है, ठीक है। सो ए प्लस बी इसका होल स्क्वायर, तो ये हो गया। तो seven x plus six y, seven x plus six y, या यहाँ तक छोड़ दो या यहाँ तक कर दो, पीछे देख लो कैसे दिया हुआ है आपकी बुक में। फिफ्टींथ बी का एट्थ क्वेश्चन, सेवन्थ क्वेश्चन मैं खुद ही देख लेता हूँ, आपको बता दूंगा जल्दी से। यहीं तक दिया हुआ है, इतना छोड़ दो, ठीक है। चलिए इसको रब करते हैं। एट देखिए बच्चों, फोर, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे दोबारा लिख, चलो अब आप चाहो तो आप यहाँ पे भी ऐसे स्टार्टिंग में भी ऐसे कर सकते हो, यूजिंग, मुझे देख के समझ में आ गया, आइडेंटिटी ए प्लस बी का whole square equals to A square plus B square plus two A B. तो इसको लिखूंगा मैं टू वाई का होल स्क्वायर, अब ये ना, तो पहले मैं इसको लिख लेता हूँ, प्लस का टू का होल स्क्वायर। अब ये क्या है, माइनस है तो माइनस टू, सॉरी यहाँ पे माइनस है, यहाँ पे माइनस लगाओ, चलो बच्चों क्वेश्चन नंबर एट देखिए, ठीक है? ध्यान दो यहाँ पे माइनस है, यहाँ पे भी वही आइडेंटिटी लगेगी, मगर यहाँ पे कौन सी लगेगी? यहाँ पे लिख लो आप ऐसे, इसको आप ऐसे भी कर सकते हो, using identity A minus B का whole square, so A square plus B square minus two A B, ठीक है बच्चों, क्योंकि अब बीच में माइनस आ गया, तो क्या करोगे, इसको कैसे लिखोगे, टू वाई की पावर दो, ठीक है, इसकी जगह, इसके लिए जगह छोड़ो अभी, यहाँ पे लिखो प्लस टू की पावर दो, टू की पावर दो मतलब चार, इसका ही हो गया। तो ये क्या कहता है माइनस टू ए बी, तो माइनस टू इसको बोलते हैं ए, ये हो गया मेरा ए, और इसको बोलते हैं बी, ये हो गया मेरा बी। वापस से करके देखो वैसा बनना चाहिए, इसको वापस से करो, सॉल्व करो इसको, ये बनेगा बनेगा, इसको सॉल्व करो ये बनेगा बनेगा, टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, एट वाई माइनस का एट वाई, इसको करो वापस ये बनेगा। तो ये किसके बराबर हो गया मेरा, ये मेरा हो गया इसके बराबर ए माइनस बी। तो ए क्या है मेरा, ये मेरा ए है माइनस, और मेरा बी क्या है, ये मेरा बी है, इसका स्क्वायर, ये मेरा आंसर हो गया। ठीक है बच्चों, चलिए अब देखिए नाइन्थ देखिए, फोर ए बी, ये मेरा नाइन्थ क्वेश्चन है। तो इसको कैसे करेंगे, पहले क्या करो, देखो इसको पहले आप सॉल्व कर लो, ये दिया हुआ है ना, मतलब इसको खोल लो, तो इसको खोलोगे तो क्या हो जाएगा, A square plus B square plus two A B, इसको खोला तो ऐसा बन गया। अब क्या माइनस फोर ए बी पहले से लगा हुआ, माइनस फोर ए बी। अब इसको दोबारा सॉल्व करो, देखो ए स्क्वायर रहेगा, बी स्क्वायर भी रहेगा, ये प्लस का टू ए बी है, माइनस का टू ए बी है, तो हो जाएगा माइनस का टू ए बी। ठीक है, से अगर वेरिएबल सेम होता है तो प्लस माइनस हम कर सकते हैं, याद रखना। देखो बच्चों two A plus four A, क्योंकि वेरिएबल सेम है तो सिक्स हो जाएगा, two A plus four B, ये हमारा two A plus four B ही रहेगा क्योंकि वेरिएबल डिफरेंट है। वेरिएबल डिफरेंट होगा ना तो प्लस माइनस नहीं होगा, वेरिएबल डिफरेंट होगा तो हाँ वेरिएबल डिफरेंट में ये हो जाएगा मल्टीप्लाई, फोर टू ज़ा एट, ए बी तो ए बी, ठीक है। लेकिन प्लस माइनस करने के लिए क्या करना पड़ेगा, वेरिएबल को सेम होना पड़ेगा, A B A B variable same है तब नंबर प्लस माइनस हो जाएंगे। तो चार में से दो गए बच्चे दो, क्योंकि चार बड़ा था तो माइनस का आ गया दो, और ए बी तो वेरिएबल के साथ था तो चिपकाएंगे उसको भी, यहाँ पे चिपका दिया, ठीक है। अब देखिए बच्चों ये क्या हो गया भाई, ये न्यू मार्कर से जब रब करते हैं ना तो मज़ा नहीं आता यार, काला काला छोड़ देता है ये। चलिए कोई बात नहीं। अब देखिए ये किसके बराबर है बच्चों, ये तो मुझे पता है किसके बराबर है, ये होता है मेरा A, sorry not A plus B, हल्का सा इसको हटाते हैं ऐसे, काला काला हो रहा है बार बार, ए माइनस बी का होल स्क्वायर, ठीक है बच्चों। अगर यहाँ पे माइनस है तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर है, ये मेरा हो गया नाइन्थ, ठीक है। अब करते हैं हम टेंथ, यहाँ पे आएगा नहीं आएगा, चलो ट्राई करते हैं, प्लस वाई की पावर फोर, ठीक है। अब देखिए दोबारा से इसको पहले हम लिखेंगे यहाँ पे यूजिंग आइडेंटिटी वाला लिख देते हैं, ठीक है। मुझे समझ में आ गई कौन सी है, उसमें वही आइडेंटिटी लगेगी, देखो ये वाली, देखो आप यूजिंग आइडेंटिटी, कौन सी आइडेंटिटी है, ए प्लस बी का whole square, A square plus B square plus two A B. अब देखो एक्स को लिखो टू की पावर टू, एक्स टू की पावर टू लिखो, क्योंकि अगर आप लिखोगे एक्स की पावर टू ऐसे तो पावर चार नहीं बनेगी, मुझे पावर में दो बनाना है, मतलब पावर दो होनी चाहिए, ए की पावर दो, तो एक्स टू को ए मानो, ठीक है, प्लस इसको छोड़ दो, वाई को कैसे लिखोगे, सिमिलरली वाई को भी लिख दोगे। ये सर हमें आएगा कैसे बेटा, ये आपको प्रैक्टिस से आएगा। अब आपने एक क्वेश्चन ऐसा कर लिया ना, अब आपको समझ में आ जाएगा पावर चार होगी तो कैसे बनानी है, छः होगी तो कैसे बनानी है, आठ होगी तो कैसे बनानी है। पावर है कहीं पे मान लो एक्स की पावर छः है, ठीक है, तो इसको कैसे बनाओगे, इसको बनाओगे आप एक्स की पावर थ्री और टू, थ्री टू जा सिक्स। एक्स की पावर एट है तो इसको बनाओगे एक्स की पावर फोर और टू, फोर टू जा एट। अगर आपको ऐसा बनाना है तो एक्स की पावर बारह है, बारह, तो इसको कैसे बनाओगे, एक्स की पावर छः और दो, छः दूनी बारह, ठीक है। तो बाहर तो पावर दो आएगी आएगी, अगला अंदर ऐसा नंबर लगाना है जिससे मल्टीप्लाई करने के बाद वापस से वो बन जाए। अगर बारह है तो बाहर तो दो आएगा ही आएगा ब्रैकेट के बाहर, तो ब्रैकेट के अंदर क्या लगाना पड़ेगा, छः। आठ पावर है तो बाहर तो दो आएगा ही आएगा, ब्रैकेट के अंदर चार। तो इस तरीके से आपको प्रैक्टिस हो जाएगी कि कैसे बनाना है आपको, ठीक है। तो ये मैंने आपको सिखा दिया। अब आपको चार की जगह अगर पावर छः दे दी उसने, आठ दे दी, बारह दे दी, तो आप खुद से बना पाओगे, ठीक है। तो थोड़ा इसको मैं दूर लिखता हूँ, थोड़ा मेरे इसमें गड़बड़ ना हो जाए, थोड़ा सा दूर लिखता हूँ, ठीक है। तो वाई फोर को कैसे बनाएंगे, सिंपल सी बात है भाई, वाई की पावर टू और इसकी पावर टू। अब यहाँ पता है टू ए बी, तो टू, अब ए अंदर वाला है पूरा, ये है ए, ए ये हो गया मेरा ए, और बी का है मेरा बी, मेरा अंदर वाला, ये हो गया मेरा बी। इसको मल्टीप्लाई करो वापस से ऊपर वाला बनेगा, एक्स की पावर चार, टू की पावर टू, एक्स दो, वाई दो, और ये वाई की पावर चार, तो किसके बराबर हो जाएगा, A square plus B square. तो ए स्क्वायर मेरा क्या है, ये मेरा ए स्क्वायर है, प्लस और बी स्क्वायर क्या है, ये मेरा बी स्क्वायर है, और इसकी पावर हो गई हमारी दो। ये मेरा आंसर हो गया टेंथ का। चलो बच्चों इलेवेंथ देखिए अब, प्लस वन, यहाँ पे हमारा कौन, हमारे यहाँ पे आइडेंटिटी लगेगी कौन सी, समझिए बताता हूँ कौन सी, यूजिंग आइडेंटिटी, हमारी ये वाली आइडेंटिटी लगेगी इसमें, ए प्लस बी का होल स्क्वायर हो जाएगा हमारा A square B square plus two A B. अब बनाएंगे कैसे सर, ये पता कैसे चलता है कि ये वाली आइडेंटिटी लगेगी? बेटा आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। देखो अगर आपने इसके क्वेश्चंस किए हुए हैं ना तो आपको समझ में आ जाएगा। मैं ये नहीं कह रहा कि आपने हर क्वेश्चन किया हो, अगर आपको थोड़ी बहुत आपको आइडेंटिटी आपके माइंड में अच्छे से बैठी हुई है कि हाँ भाई ये एक आइडेंटिटी ऐसी होती है, एक ए माइनस बी वाली होती है, एक स्प्लिटिंग the middle term से हम क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा और भी आइडेंटिटीज़ होती हैं, वो आइडेंटिटी भी आपकी यूज़ हुई नहीं है। तो इसमें फिफ्टींथ बी में दो आइडेंटिटी आपकी यूज़ हुई है, एक ये वाली प्लस वाली, एक माइनस वाली, और एक, अ, जो हमने स्प्लिटिंग टर्म से सीखा है, ठीक है। तो देख के समझ में आ रहा है, क्योंकि देखो यहाँ पे मैं, मैं इसको बना सकता हूँ, कैसे बना सकता हूँ देखो, इसको देख के मेरे माइंड में आया कि भाई मैं इसको एक्स और नीचे दो और इसकी पावर दो, तो ये मेरा क्या बनेगा, ये मेरा वापस से ये बनेगा एक्स की पावर दो और यहाँ पे चार, तो बीच वाले को छोड़ दो, अब लास्ट वाला है ना, इसको बनाना है, तो इसको मैं लिखूंगा वन का स्क्वायर, वन का स्क्वायर तो वन का स्क्वायर होता है, प्लस यहाँ पे प्लस टू ए भी होता है, तो टू ए और बी, इस टू से ये टू कट जाएगा तो बीच में एक्स बचेगा बस, ठीक है। तो इसको जब सॉल्व करोगे ना तो वापस से ऐसा बनेगा, तो किसके बराबर हो जाएगा ये ए प्लस बी, तो ए क्या है मेरा, ये है मेरा ए प्लस बी क्या है मेरा है बी वन, तो इसकी पावर दो, ये मेरा सॉल्व हो गया। ट्वेल्थ देखिए, नाइन जी की पावर दो, देख के समझ में आ गया, ये माइनस वाला है तो इसमें माइनस वाली आइडेंटिटी लगेगी, using identity A minus B की पावर दो, ए की पावर दो प्लस बी की पावर दो माइनस टू ए बी, ये सारी आइडेंटिटीज आपको याद करनी पड़ेंगी, ठीक है। इसको बनाएंगे कैसे, देखो एक्स वाई दोनों का स्क्वायर, इसको ऐसे बनाना है, इसको ऐसे मत बना देना, इसको ऐसे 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 बनाओगे तो आप कंफ्यूज हो जाओगे, ठीक है। इसको ऐसे लिखना है आपको, ऐसे लिखना है आपको। आपने वो वाला चैप्टर पढ़ा है ना, वो वाला जिसमें अगर आ, ऐसा है तो उसको हम ऐसे लिखेंगे, क्या बोलते हैं उसको, एक्सपोनेंशियल पावर वाला, उसके हिसाब से ही है, ठीक है। चलिए ये बन गया ए, इसको बनाएंगे प्लस थ्री जी की पावर दो, वापस ये बनेगा, तो minus two A B, two A, A हमेशा ब्रैकेट वाला होगा, ब्रैकेट के बाहर जो पावर है उसको कभी मत लगा देना, जो ब्रैकेट के अंदर है, ब्रैकेट के अंदर यहाँ पे क्या है, यहाँ पे है थर्ड थ्री जी। अब इसको सॉल्व करो पूरे को, वापस ऐसा बनेगा, टू थ्री या सिक्स वही बनेगा, तो किसके बराबर हो गया ये हमारा, ये हो गया मेरा ए माइनस बी, तो ए मेरा ये है माइनस और बी मेरा क्या है थ्री जी, और इसका क्या हो जाएगा स्क्वायर। ये मेरा ट्वेल्थ क्वेश्चन सॉल्व हो गया। एक इंपॉर्टेंट बात बच्चों आपको बता दूं, ज़रूरी नहीं है क्वेश्चन में हर बार यहाँ पे ए या बी यहाँ पे होगा, ये बी बीच में भी आ सकता है, आपको फिगर आउट करना पड़ेगा। अभी तो बहुत सिंपल सिंपल क्वेश्चंस आ रहे हैं, मतलब ये स्टार्टिंग में ए आ जाता है, आखिरी में बी आ जाता है, तो हमारा सेम पैटर्न फॉलो हो रहा है। लेकिन हो सकता है कि एग्जाम में आपको घुमाने के लिए वन को यहाँ पे दे दें, मतलब इसको ऐसे भी तो दे सकते थे, ऐसे ऐसे करके भी तो दे सकते थे ना, इसको ऐसे लिख देते आपको, तो ऐसे भी आपको दे सकते थे। तो ऐसे आज आपको सम, आपको ये समझ आना है कि मुझे भाई इसको मैं ए बना लूँगा, मैं बी किसको बना सकता हूँ, इसको तो आप बी बना नहीं सकते, एक्स को तो आप एक्स की पावर दो लिख नहीं सकते क्योंकि वो गड़बड़ हो जाएगी, ये तो दो के बराबर हो जाएगा। हाँ इसको लिख सकते हो, वन को वन की पावर दो लिख सकते हो। तो आपको फिगर आउट करना है किसको ए बनाना है और किसको बी बनाना है, उसके हिसाब से आपको क्वेश्चन को सॉल्व कर देना है। इसको रब करते हैं, थर्टीन करते हैं। चलो बच्चों थर्टीन देखो, प्लस नाइन बी की पावर है सिक्स। बच्चों क्वेश्चन देख के मेरे माइंड में आइडेंटिटी बैठ चुकी है, कौन सी आएगी, वो बैठेगी देखो ये वाली, आपके माइंड में भी बैठ जाएगी और बहुत से बच्चों के माइंड में आ चुकी होगी ये आइडेंटिटी, कौन सी, ये वाली। बनाएंगे कैसे वो बात की बात है, पहले आप लिख लो आइडेंटिटी, फिर हम बनाना बनाएंगे, एक एक स्टेप करेंगे। इसको बना सकता हूँ, यस सर, अभी इससे पहले वाले क्वेश्चन में बनाया था हमने ऐसे। अब ये, ये मैंने आपको देखो इसको बनाना है मुझे ऐसा, तो थ्री बी की पावर होगी थ्री, यहाँ पे होगी पावर टू, बाहर तो मुझे पावर टू ही लगानी है, ब्रैकेट के बाहर पावर टू लगानी ही लगानी है।
तो तीन को दो बार मल्टीप्लाई करूँगा तो बन जाएगा नाइन, बी की पावर तीन है और उसको करूँगा, देखो बी की पावर तीन और दो, तो यह बी की पावर सिक्स, ठीक है, ये ऐसे हो गया। बेटा वेट करो अभी आ रहा हूँ, ठीक है, ये हो गया बी की पावर सिक्स। अब देखिए कैसे करेंगे, माइनस टू ए और बी का है मेरा, ये रहा मेरा बी, ये हो गया मेरा बी। अब इसको सॉल्व करो वापस से ऐसा बनेगा, तो किसके बराबर हो गया मेरा ए, मतलब ए ये माइनस बी, बी क्या है मेरा, बी है मेरा ये थ्री, बी की पावर थ्री, ऐसे करके ऐसे करके इसकी पावर दो, ये मेरा आंसर हो गया। चलो बच्चों अब देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, वन में बारह, देख के समझ में आ गया कैसे करना है। तो यहाँ पे भी सेम लगाएंगे हम आइडेंटिटी, तो लिखेंगे using identity A plus B की पावर दो, तो A square plus B square plus two A B. अब बनाएंगे कैसे, देखो इसको तो बनाना आता ही है आपको, ए बाई थ्री लिखो इसको, पावर डालो दो। अब इसको नहीं, देखो अब बीच में आ गया, अब इसको बनाना पड़ेगा। मैंने बताया था ना आपको फिगर आउट करना है बी कहाँ है, बी यहाँ पर है, यहाँ पे भी बी बनेगा ही नहीं, इसकी पावर दो लगाओगे बनेगा नहीं, मगर ये बन जाएगा कैसे, देखो प्लस बी अपॉन में एट, एट एट होता है सिक्सटी फोर, तो इसको करेंगे इसकी पावर टू, अब ये बनेगा प्लस टू ए बी, तो प्लस टू ए और बी का क्या है हमारा, बी मेरा ये हो गया जो ब्रैकेट में आता है बी, ठीक है। तो इसको जब आप सॉल्व करोगे तो वापस सा ऐसा बनेगा। तो इसको अब क्या करेंगे, इसको अब हम कर देंगे आइडेंटिटी लगा देंगे बस। ए क्या है मेरा, ए मेरा ये है ए प्लस थ्री और प्लस बी मेरा क्या है, बी है मेरा बी अपॉन में एट, ठीक है। तो इसकी पावर हो गई हमारी दो, ये मेरा आंसर हो गया, ठीक है। चलिए लास्ट क्वेश्चन करते हैं इसका। चलिए लास्ट क्वेश्चन देखिए, इस बी की पावर दो अपॉन में नौ, तो देख के समझ में आ गया। तो क्या करेंगे, इसमें लिखेंगे using identity A minus B, क्योंकि माइनस वाली है, ए की पावर दो बी की पावर दो minus two A B, minus two A B, ठीक है बच्चों। अच्छा अब देखिए इसको बना सकते हैं, हाँ जी, ए बाय फोर की पावर हो गई दो, ये नहीं बनेगा, ये बनेगा, बी बाय थ्री की पावर हो गई यहाँ पे दो प्लस, तो ये हो गया two A B minus two A B minus two A और बी क्या मेरा, बी मेरा ये है बी, सॉल्व करो वापस ऐसा बनेगा। तो ये किसके बराबर हो गया, ए अपॉन में फोर माइनस बी अपॉन में थ्री, इसकी पावर कितनी हो गई दो, ये मेरा आंसर हो गया। और इसी के साथ मेरा हो गया, मेरी हो गई एक्सरसाइज फिफ्टीन भी कंप्लीट।